और आज आपको पते हैं मैं अभी classroom में बच्चेओं को जब हम दूद दे रहे थे तो जल्दी जल्दी उन्होंने खतम कर लिया तो मुझे बड़ी खुशी हुई जो दूद भी आपको रोज मिलेगा वो आपने वही पीना है उसको खतम करना है ठीक है क्यूंकि अभी आपकी growing age है और growing age में आपको बहुत nutrition चाहिए होती है, vitamins चाहिए होते है, calories चाहिए होती है मेरा बहुत दिल करता है कि मेरे पास 49,000 something schools हैं पूरे पंजाब में और उसमें लाखों बच्चे पड़ते हैं तो मेरा तो ये दिल करता है कि हम आपको एक proper meal school में दें, लेकिन आपको पता है कि जो पाकिस्तान है वो बहुत अमीर मुल्क नहीं है, हमारे विसाइल थोड़े हैं, इंशाला अच्छा वक्त भी आएगा, आ रहा है और मेरी पूरी कोशिश होगी कि जितना हम आपको facilitate कर सकें बच्चों, जितना मैं आपके लिए कुछ कर सकूँ मों मैं करूँ और मैं हर रोज, सुबह, दुपैर, शाम, रात, मैं आप सब के बारे में सोचती हूँ और ये सोचती हूँ, मेरी driving force, मेरी motivation, आपका चेरा मेरे सामने आता है और मुझे होता है कि मैं इन बच्चों के लिए कुछ कर जाओ आपके स्कूल की education बेतर हो जाए, आपके स्कूल की building बेतर हो जाए, आपका महौल बेतर हो जाए, आपकी surroundings, आपका environment बेतर हो जाए आपकी जो पढ़ाई की quality है वो बेतर हो जाए, जो teachers हैं वो बेतरीन तरीके से आपको तालीम दे सकें और हम आपको वो सब सहूलतें दें, जिन सहूलतों को private schools में दिया जाता है, जो बहुत पैसे दे के वो सहूलतें जो ली जाती हैं, मैं चाहती हूं कि बगएर एक पैसा भी खर्श किये, वो सब सहूलतें आपको मिलें, आपको proper computer labs मिलें, आपकी जो syllabus है, curriculum है, उसको हम upgrade कर रहे हैं, उसकी हम development कर रहे हैं, आपकी teacher trainings पे हम काम कर रहे हैं, आपकी school की outsourcing पे हम काम कर रहे हैं, आपकी games पे, आपकी sports पे हम काम कर रहे हैं, ताकि किसी भी area में आप लोग किसी से private school के बच्चों से बिलकुल पीछे ना, और वच्चों, मैं आपके थरू, डिरह घाजी खान में आज में आई हूं, तो आप जानते हूं मैं सिर्फ और सिर्फ आपसे मिलने आई हूं, और ये प्रोग्राम मैंने लहौर से शुरू नहीं किया पिंदी से शुरू नहीं किया ये प्रोग्राम मैंने डीजी खान से शुरू किया माशाला सौथ पंजाब से शुरू किया क्योंकि मेरे इल्म में ये बात आई थी कि सौथ पंजाब के बच्चे जो हैं राजनपुर, मुझफरगड, डेरा घाजी खान ये बच्चे जो हैं ये ना सिर्फ गजाई के लग का शिकार हैं मैलनुट्रिशन का शिकार है, बलके स्टंटेड ग्रोथ का शिकार है, तो मैंने सोचा के मैं इसको सौथ पंजाब से शुरू करूँ और आज इस मिल्क प्रोग्राम का आज पहला देने हैं और वो मैंने देरा घाजी खान से उसका आगाज किये और बच्चो मुझे बताओ कि मैं लहौड से किसको मिलने आई हूँ, आप लोग खुश हों, मैं भी बहुत खुश हूँ आपको मिल के तो बच्चो मैं ये भी आपको बताना चाहते हूँ और आपके थुरू पूरे पंजाब के स्कूल्स के बच्चों को ये बताना चाहती हूं कि जो किंडर गार्टन है, नर्सरी है, प्री नर्सरी है वहां से लेके क्लास फाइव तक के बच्चों के लिए हम ये प्रोग्राम फ्री दूद का, डेली एक पाकेट आपको दूद का मिलेगा जिसमें हमने कोशिश की है, कि सारी जो निट्रिशन हम डाल सकते थे वो डालें तो बच्चों पहले ये कभी नहीं हुआ, कभी नहीं हुआ और ये, इसमें ये बहुत महिंगा प्रोग्राम है लेकिन मेरे बच्चों से ज्यादा महिंगा कुछ भी नहीं बहुत लोग आएंगे, वो कहेंगे, कि हमें स्कूल एजुकेशन को इंप्रूफ करना है ये बच्चे हमारा मुस्तक्बिल है, ये बच्चों के बगएर, इन बच्चों के हाथ में हमारी जो आने वाली नसले हैं उनके हाथ में हमारा मुस्तक्बिल है लेकिन जब अमली काम करने की बारी आती है, तो कुछ नजर नहीं आता तो बच्चों, मैं ना सिर्फ ये क्लेम करती हूँ, ना सिर्फ मैं ये दावा करती हूँ ना सिर्फ आपको मैं ये कहती हूँ दिल से कि मुझे आप से प्यार है और आप मेरा फ्यूचर हो, मेरे मुल्क का फ्यूचर हो, इस वतन का फ्यूचर हो बनके मैं ये चाहती हूँ कि मैं practically कुछ आपके लिए अमलन मैं कुछ करके दिखाऊँ ताके आपको लगे कि आपकी चीफ मिनिस्टर आपकी मा की तरह है और बच्चों, ये देरा गाजी खान, राजनपुर और मुझफर गड़ से हम इस पूरे प्रोजेक को इस प्रोग्राम को लाँच करने जा रहे हैं और एक सर्वे आया था जिसमें ये कहा गया कि इस इस इन शेरों के जो बच्चे हैं, इस ला के जो बच्चे हैं उसमें बच्चों के कद, वजन और उमर का जो रेशो है वो देखा गया तो पता चला कि यहां पर बच्चों की जो ग्रोथ है उस तरह की नहीं है उनकी उमर के हिसाब से जो होनी चाहिए तो मैं यह चाहती हूँ कि ना सिर्फ आप अंदर से स्ट्रॉंग हो बलके बहार से भी बहुत स्ट्रॉंग नजर आओ लोगों को ठीक है दूद पियोगे ना रोज पियोगे ना वादा वादा करते हैं ना तो वादा पूरा करते हैं